नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। देश और दुनिया में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए लगातार पाबंदियां लगाई जा रही हैं, लॉकडाउन भी किया जा रहा है, इस उम्मीद के साथ कि शायद कोरोना वायरस के संक्रमित मरीजों की संख्या में कहीं जाकर गिरावट आए और ये जो संक्रमित मरीजों की संख्या है वो रुक जाए। और भारत में भी दो महीने से लॉकडाउन किया गया क्योंकि इसमें अभी वैक्सीन कोई भी बनकर तैयार नहीं हुआ है। ऐसे में सबको बस एक ही उम्मीद है कि कैसे मास गैदरिंग को रोका जाए, कैसे लोगों को एक दूसरे से संपर्क करने से रोका जाए। खास बात सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कराने की कोशिश की जा रही है। भारत में भी दो महीने से लॉकडाउन है, लॉकडाउन का फोर्थ फेज अभी चल भी रहा है, लेकिन इन तमाम कोशिशों के बावजूद जो एक उम्मीद रखी गई थी कि वायरस के संक्रमण को रोका जाएगा, चेन को तोड़ा जाएगा, वो नहीं टूटा है और संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा भी हो रहा है। फिलहाल जो अपडेट पूरे देश के हैं उसके मुताबिक अब जो टोटल संक्रमित मरीजों की संख्या है वो एक लाख पैंतालीस हजार हो चुका है। इसके साथ ही हम आपको आज पूरे डिटेल में बताते हैं कि कौन-कौन से स्टेट में कितने संक्रमित मरीज हैं। ग्राफ के जरिए आ, समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले स्टेट में बात कर लेते हैं हम गुजरात की। तो गुजरात में अभी चौदह हजार चार सौ अड़सठ संक्रमित मरीजों की संख्या है। महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर बावन हजार छह सौ सड़सठ मरीज अभी मिले हैं। तेलंगाना में भी सत्रह हजार बिरासी मरीज पाए गए हैं। दिल्ली में चौदह हजार तिरपन मरीज हैं। राजस्थान में सात हजार दो सौ छियानवे, मध्य प्रदेश में छह हजार आठ सौ उनसठ मरीज अभी मिले हैं। वहीं अगर बात यूपी की कर लें तो यूपी में छह हजार चार सौ संतानवे मरीज हैं। वेस्ट बंगाल में तीन हजार आठ सौ सोलह, अरुणाचल प्रदेश में दो हजार आठ सौ छियासी और हिमाचल प्रदेश में दो सौ तेईस। इसके साथ ही बात उत्तराखंड की तो तीन सौ उनचास मरीज यहां अभी मिले हैं। झारखंड में चार सौ पाँच, ओडिशा में एक हजार चार सौ अड़तीस, हरियाणा में एक हजार दो सौ तेरह, पंजाब में दो हजार इक्यासी और इसके साथ ही चंडीगढ़ में दो सौ छियासठ, आसाम में पाँच सौ उनचास, केरला में आठ सौ संतानवे। इसके साथ ही बात bihar की, खास तौर पर हम bihar की करेंगे तो bihar में अभी टोटल संक्रमित मरीजों की संख्या दो हजार सात सौ सैंतीस हो चुकी है। अभी तक अभी कोई अपडेट आज दिन का सामने नहीं आया है, लेकिन कल जो मरीज मिले थे वो टोटल मरीज एक सौ पचपन bihar में मिले थे। इसमें खास बात ये देखा जा रहा है कि जितने भी प्रवासी मजदूर मजदूर जो बाहर से आ रहे हैं उनमें कोरोना संक्रमित मरीज ज्यादा पाए जा रहे हैं, ज्यादा मिल रहे हैं। तो ऐसे में प्रवासी मजदूर एक कोरोना कैरियर बनकर bihar आ रहे हैं। और ये टोटल अपडेट अभी आ, का है पूरे देश का और पूरे राज्यवार तरीके से हमने आपको बताया कि कहाँ पर कौन-कौन से कितने स्टेट में कितने सारे संक्रमित मरीज हैं। इसके साथ ही bihar में भी चिंता का विषय ये लगातार बढ़ता जा रहा है, क्योंकि अभी भी जितने प्रवासी मजदूर हैं वो लगातार हर रोज आ रहे हैं और उसकी व्यवस्थाएं भी आप देख रहे होंगे। भले ही ये कहा गया था कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराया जाएगा, प्रॉपर स्क्रीनिंग की जाएगी, लेकिन जिस तरीके से ट्रेन में लोग भर भर कर आ रहे हैं और उसके बाद उन्हें जब उनके गृह जिले पहुंचाया जा रहा है तो बिल्कुल बस पर बिठाकर सोशल डिस्टेंसिंग की तो धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। बस के अंदर तो बैठ ही रहे हैं, बस के ऊपर भी बिठा करके उन्हें उनके गृह जिले भेजा जा रहा है। तो ऐसे में जो उम्मीद लगाई गई थी कि अब कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में गिरावट देखी जाएगी, हम लॉकडाउन करके इस पर कंट्रोल पा लेंगे, वो कंट्रोल कहीं भी होता हुआ नहीं दिख रहा है। ज़्यादा अपडेट के लिए आप देखते रहिए News4nation. नमस्कार।